भारत का सबसे अनुखा रेलवे जंक्सन जहां से तसो दिसाओं में जाती है ट्रेने जी हां दोस्तों अगर आप भी रेल के जरीए तेस के विभिन राजियों और सेहरों का सफर करना चाहते हैं तो हम आपको एक ऐसे एस्टेशन के बारे में बताने जा रहे हैं जहां से आप तेस भर में जाने वाली ट्रेनों को पकड़ सकते हैं यहां तेस का अत्याधिक ब्यस्तम रेलवे एस्टिशनों में से एक है यहां 2400 घंटे ट्रेनों की आवाजा ही रहती है खास तोर से दिल्ली से दक्चिन की और जाने वाली हर ट्रेन यहां से गुजरती है कश्मीर से कन स्थान समेत अन्य राजियों के लिए भी ट्रेने जाती है। जी हाँ दोस्त हम बात कर रहे हैं मत्रा रेलवे जंक्षन की। मत्रा जंक्षन उत्तर मध्द रेलवे का हिश्चा है। इस जंक्षन से पुर्व, पच्छिम, उत्तर और दक्षिन दिशा के लिए साथ अलग-अलग रूट के लिए ट्रेने चलती है। आपको बता दें मत्रा जंक्षन देश के सबसे बेस्त रेलवे एस्टिशनों में से ए जहां से हर समय ट्रेने गुजरती है। चाहे वो दिल्ली से केरल हो तमिलनाडू, आंदरपरदेश, ओडिशा, राजस्थान, 36 गड़, मध्यपरदेश, समयत कई राजियों की और जाने वाली ट्रेने मत्रा जंक्सन से होकर गुजरती है। मत्रा जंक्सन पर दीन रात ट्रेनों का आना जाना लगा रहता है। भारती रेल सुत्रों के अनुसार मत्रा जंक्सन पर 197 ट्रेनों का स्टॉप है। इनमें राजधानी, सतावदी, जन सतावदी, गरीवरत तथा, 53 मेल एक्स्प्रेस, मेमू ट्रेन, 6 संपर्क क्रांती, 114 चलती है। आपको बता दें, सन 1875 में मत्रा जंक्सन पर पहली बार ट्रेन चलाई गई थी। मत्रा जंक्सन में खुल 10 प्लेटफॉर्म है। दक्षिन सीमा और पच्छिमी सीमान्त ट्रेनों के लिए प्लेटफॉर्म संख्या 9, ब्रिंदा 1 मीटर गेस ट्रेनों के लिए सम प्लिष्ट क्लीन अस्टेशन के रूप में खोसित किया गया था। जहां तक विद्योती करण का बात करें तो 1982 से 85 में फरिदाबाद मत्रा आगराख खंड का विद्योती करण किया गया। 1990 से 86 में मत्रा भरतपूर गंगापूर सीटी लाइन का विद्योती करण किया गया था। इस अस्टेशन में जात्रियों के सुविधा के लिए प्रेटक्ट सुचना केंद्र टेलिफॉन बोथ कंप्यूटर के तारक्षन केंद्र परतक्चाले साका आरी और मालसा आरी और बुक्स टॉल आदी सभी सुविधाय उपलब्ध है। साथ ही आपको बता दे मौत्रा जंक्षन भारती रेलवे के सिर्स एक सव बुकिंग अस्टेशनों में से एक है। तो उम्मित करता हूँ दोस्तों आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आप चैनल प अच्छी लगी।